पिछले episode में आपने देखा कि सुगंधा को लेने के लिए उसकी सास उसके मायके पहुंच जाती है। ससुराल आने पर रूही सुगंधा का काफी मजाक बनाती है। कुछ ही वक्त में रूही की शादी हो जाती है और रूही की सास मेनका अब उसके साथ वैसा ही व्यवहार कर रही थी जैसा रूही और नीलम सुगंधा के साथ करते थे। आधी रात में नीलम के घर के दरवाजे पर जोरदार दस्तक होती है, जिससे सब घबरा जाते हैं। अब आगे नीलम और नारायण अपने कमरे में बैठकर सोच ही रहे थे कि ये कौन है।
मुझे तो कुछ गड़बड़ लगती है। मैं तो कहता हूँ कि पुलिस को बुला लेते हैं।
न जाने कौन है। वहीं सुगंधा कमरे से उठकर दरवाजे के पास पहुंच जाती है और उसे वहां रूही की आवाज सुनाई देती है। दरवाजा खोलो, जल्दी दरवाजा खोलो। सुगंधा जल्दी से दरवाजा खोलती है और रूही रोते हुए सुगंधा को गले से लगा लेती है। रूही, आप इस वक्त और क्यों रो रही हो? तभी सुगंधा तेज आवाज में अपने सास ससुर को आवाज लगाती है, मम्मी जी, पापा जी, जल्दी आइए। वो दोनों घबराए हुए बाहर आते हैं और अपनी बेटी को देखकर हैरान रह जाते हैं। हे भगवान, इस वक्त कैसे आ गई तू?
क्या हुआ बेटा, ये क्या हाल कर रखा है?
मुझे नहीं रहना उस घर में मम्मी, वो टॉर्चर करते हैं मुझे। लेकिन हुआ क्या है? आप शांति से बैठ जाइए पहले। भाभी, आप मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैंने आपके साथ बहुत गंदा व्यवहार किया। आपने सही कहा था कि जब मेरी शादी होगी तभी मुझे पता लगेगा। ये सब छोड़ तू, अब चल अपने कमरे में, हम बाकी बात कल करेंगे। नीलम अपनी बेटी को कमरे में ले जाती है। अगली सुबह रूही अपनी बात सबको बताती है। ऐसी है तेरी सास, तू चिंता मत कर, मैं बात करूंगी उससे। नौकरानी बनाकर रखा है मुझे मम्मी, वो बहुत बुरी तरीके से रखती है, कुछ बुरा कहती भी नहीं है, लेकिन बहुत तेज है। अभी खाट खड़ी करती हूँ तेरी सास की, आखिर मेरी बेटी को परेशान किया है, छोड़ूंगी नहीं।
लेकिन बेटा, तुम इस तरह रात में कैसे आ गई होगी?
दिन में तो वो जाने ही नहीं देते, बस मैं मौका मिलते ही निकल गई और जल्दी से घर आ गई।
चिंता मत कर बेटा, हम उन्हें समझाएंगे, फिर शायद समझ जाएंगे वो।
नहीं पापा, वो लोग नहीं है समझने वाले, मेरा कोई साथ नहीं देता, यहाँ तक कि मेरा पति भी नहीं। चल बेटा शांत रहे, अब तो बात एक तरफ लगकर ही रहेगी। नीलम अपनी समधन मेनका को फोन करके सारी बात करती है और कुछ ही देर में मेनका अपने बेटे के साथ उनके घर पहुंच जाती है। क्या बात है मेनका जी, ऐसे ही रखना था मेरी बेटी को तो फिर शादी क्यों की? लेकिन मैंने तो आपकी बेटी को कुछ भी गलत नहीं कहा, पूछ लीजिए। मैंने ये नहीं कहा कि आपने गलत बात की है, लेकिन आपका व्यवहार बहुत बुरा है। बेटा, अब बहू तो काम करती ही है, बस मैं तुझसे काम ही करवाती हूँ। काम मैं करती हूँ और क्रेडिट आप ले जाती हैं, और मेरे थोड़े से काम में अगर आप हाथ बंटवा दे तो क्या हो जाए, मैं भी तो इंसान हूँ।
अगर तुमसे काम नहीं होता था तो मुझे बता देती, मैं काम वाली लगवा देता।
आप तो कभी मुझे समझते ही नहीं हैं। काम वाली तो पहले लगी हुई थी ना, तो क्यों हटाई? मैंने सोचा अब घर में बहू आ गई है, काम वाली की क्या जरूरत है। अच्छा, मेरी बेटी काम वाली है क्या? अब काम तो देखो करना ही पड़ेगा, अगर नहीं करना तो आप इसे यहीं रख लीजिए। अच्छा, तो अब आप इसे बसाना भी नहीं चाहते? तो ठीक है, हमें भी कोई जरूरत नहीं है।
चलो बेटा, ऐसी बहू किस काम की? तलाकनामा भिजवा देंगे। हाँ हाँ भिजवा देना, मेरी लड़की को कोई कमी नहीं है। तभी रूही की सास और उसका पति गुस्से से वहाँ से चले जाते हैं। रूही फिर रोने लग जाती है। अब तुझे क्या हुआ, क्यों रो रही है? हो गई ना बात खत्म, हो जाएगा तलाक। मम्मी, अभी तो मेरी शादी हुई थी और अब तलाक भी हो जाएगा। तो क्या हुआ, तुझे क्या लड़कों की कमी है क्या?
ये कैसी बातें करती हो नीलम? तलाक लेना फिर से शादी करना मज़ाक थोड़ी ना है।
तो क्या अपनी बेटी को कुएं में धकेल दूं? ये वहां नौकरानी की जिंदगी जिए। तभी वहां पर सुमित आ जाता है और वो काफी खुश लग रहा था। अरे आप अचानक से?
हाँ सुगंधा, और खुशखबरी लेकर आया हूँ। क्या खुशखबरी लाया है बेटा? यहाँ तो दुख भरा पड़ा है। क्यों? पापा क्या हुआ? देख तो तेरी बहन का हाल।
उसके बाद सुमित को भी सारी बात बताई जाती है।
मम्मी अब क्या कह सकते हैं? आजकल के ससुराल वाले ऐसे ही होते हैं।
क्यों ऐसे होते हैं? अच्छे लोग भी तो होते ही हैं।
न जाने वो लोग कौन सी दुनिया में रहते हैं। मैंने तो देखे नहीं जो बहू को खुश रख सके। आप अपने ही घर में देख लो।
ये बात सुनकर नीलम हैरान रह जाती है और उसे बोलने को कुछ शब्द नहीं मिलता। अरे बेटा, ये क्या कह रहा है? क्या तेरी पत्नी यहाँ खुश नहीं है?
वो तो आप खुद से पूछ कर देखिए मम्मी।
हाँ मम्मी, भैया सही कह रहे हैं।
अब ये सब छोड़ो सुगंधा, चलो कमरे में। तुम तैयारी कर लो, मैं तुम्हें मेरे साथ ले जाने आया हूँ।
क्या सच में आपको अपार्टमेंट मिल गया?
हाँ मिल गया पापा मम्मी। अब मैं सुगंधा को साथ ले जा रहा हूँ। अब हम वहीं रहेंगे। बहुत अच्छी बात है बेटा। कब से बेचारी बहू अकेली ही रह रही थी।
सुमित और सुगंधा कमरे में चले जाते हैं और तैयारी करने लगते हैं। मैं बहुत खुश हूँ, अब कम से कम हम साथ तो रहेंगे।
लेकिन काम तो तुम्हें वहाँ करना ही पड़ेगा। <laughs>
ऐसे काम करने से मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप भी जानते हैं।
हाँ मज़ाक कर रहा हूँ, मुझे सब पता है।
तो उसी शाम सुगंधा और सुमित अपना सारा सामान पैक करके घर से चले जाते हैं। अगले दिन, क्या बात है मम्मी, आप काफी उदास लग रही हैं। हाँ बेटा, कल सुमित की बात ने मुझे हिला कर रख दिया। कौन सी बात? वही बात कि सुगंधा को हमने खुश नहीं रखा। लेकिन ये तो सच ही है ना मम्मी, आप भी जानती हैं, लेकिन आप बार बार इस बात को इग्नोर कर रही हैं। हाँ, जब भी ऐसी कोई बात होती है तो मैं कोई और बात शुरू कर देती हूँ। लेकिन आप ऐसे कब तक भागते रहेंगे? अब तो भाभी भी इस घर से चली गई है। उसके जाने के बाद ही मुझे एहसास हुआ कि मैंने उसके साथ इतना बुरा व्यवहार किया। मैं ही तेरी सास जैसा ही कर रही थी। मुझे भी बहुत बुरा लगा मम्मी, जब मैं शादी करके ससुराल पहुंची और मेरे साथ वैसा ही हुआ, तब समझ में आया। बेटा, अब मुझे समझ आ रहा है कि मैंने बहुत ज्यादा गलत कर दिया सुगंधा के साथ। वो बहुत अच्छी लड़की है। हाँ मम्मी, जो जो भी बुरा हमने सुगंधा भाभी के साथ किया, वैसा वैसा ही मेरे साथ हुआ। ये होता है कर्म का फल। मैंने किसी की बेटी को खुशी नहीं दी तो आज मेरी बेटी के साथ भी यही हो रहा है। आपको भाभी से माफी मांगनी चाहिए थी मम्मी, मैंने तो आते ही उनसे माफी मांग ली थी। वहीं उन दोनों की बातें नारायण भी सुन रहा था और तभी उनके पास आता है।
मुझे शर्म आ रही है कि तुमने सुगंधा के साथ ये सब किया और मेरे सामने क्या क्या ढोंग किया।
नीलम जोर जोर से रोने लग जाती है क्योंकि आखिर उसे अपनी गलतियों पर बहुत पछतावा हो रहा था।
वो जानती थी कि उसने सुगंधा के साथ बहुत गलत किया था।
अब रोने से क्या होगा? अब तो बहू चली गई है, अब वो वही रहेंगे और बहुत अच्छा है, खुश तो रहेंगे कम से कम।
मैं तो इस काबिल भी नहीं हूँ कि माफी मांग सकूं। कहाँ लोग बहू को रानी बनाकर रखते हैं और मैंने उसे नौकरानी बना दिया। हाँ मम्मी, और मैं अच्छे से समझती हूँ कैसा फील होता है। मेरी शादी होने के बाद ही मुझे समझ में आया। तभी वहाँ पर मेनका भी आ जाती है। नीलम और रूही उसे देखकर हैरान रह जाते हैं। आप यहाँ अचानक? हाँ, मैं अपनी बहू को लेने आई हूँ। रूही और नीलम ये सुनकर हैरान रह जाती है।
इतना हैरान मत हो, मैंने ही बुलाया है इन्हें।
हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। शादी के वक्त आपके बेटे सुमित ने मुझे सारी बात बताई थी कि आप अपनी बहू के साथ कैसे रहती हैं। ये क्या कह रही हैं आप मम्मी जी? हाँ, इसीलिए मैं आप दोनों को दिखाना चाहती थी कि जब बहू के साथ ऐसा होता है तो कैसा फील होता है। ये सुनकर रूही और नीलम की आंखें शर्म से झुक जाती है, लेकिन बहुत अच्छी बात है कि आपको अपनी गलती का एहसास हो गया।
तुम दोनों को समझाने के लिए ही हमें ये सब नाटक करना पड़ा। असल में मेनका जी ऐसी नहीं है।
नीलम जी, अभी भी देरी नहीं हुई है, जाकर अपनी बहू से माफी मांग लीजिए और उसे बहू की तरह ही रखिए, ना कि नौकरानी की तरह। हाँ, ठीक कहती हैं, मैं आज ही अपनी बहू बेटे के पास जाऊंगी। चलो रूही बेटा, अब नाटक तो खत्म हो गया, अब तुम घर चलो। तभी रूही अपनी सास को गले से लगा लेती है। थैंक यू मम्मी जी, मैं तो बहुत डर गई थी कि मेरा तलाक हो जाएगा। थैंक यू समधन जी, आपकी वजह से हमारे अंदर थोड़ी अकल तो आई। मैं आज ही अपनी बहू से मिलने जाऊंगी। तभी दरवाजे पर सुमित और सुगंधा हंसते हुए आते हैं। कहीं जाने की जरूरत नहीं है मम्मी जी, मैं तो यहीं हूँ। <laughs> नीलम और रूही फिर से हैरान हो जाते हैं और नीलम रोते हुए अपनी बहू को गले से लगा लेती है और फिर से एक हैप्पी स्टार्टिंग होती है, ना कि हैप्पी एंडिंग। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये स्टोरी? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।